Hello students, welcome back to Treasure of Knowledge. Students, एक और लेटेस्ट अपडेट आपके लिए लेकर आया हूं कि बोर्ड ने अभी तक कोई फाइनल फैसला नहीं लिया है कि आखिर आपकी जो परीक्षा होने वाली है वो किस पद्धति पर होगी और किस डेट में आपकी परीक्षा ली जाएगी। क्योंकि पहले बताया जा रहा था कि पाँच मई तक फैसला आ सकता है कि आपकी जो परीक्षा होना है वो किस पद्धति पर ली जाएगी, लेकिन अब बात की जा रही है कि पंद्रह मई के बाद स्पष्ट किया जाएगा कि आखिर आपकी जो परीक्षा होनी है वो किस पद्धति पर होगी, किस डेट में होगी। इससे पहले भी दो मीटिंग लगातार हो चुकी है, उसमें भी कोई फैसला नहीं लिया गया है, उसमें भी कोई फाइनल डिसीजन नहीं लिया गया है। पूरी तरह से छात्रों को भ्रमित किया जा रहा है, आपको गुमराह किया जा रहा है। अभी तक बोर्ड किसी नतीजे पर नहीं पहुंचा है। जी हां, आपके साथ साथ आपके पेरेंट्स भी बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो रहे हैं, अपनी स्टडी पर फोकस नहीं कर पा रहे हैं कि आखिर आपकी जो परीक्षा होनी है वो किस पद्धति पर ली जाएगी, क्योंकि डेट अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाई है। इनकी दो तीन बार मीटिंग हो चुकी है, लेकिन अभी तक कोई भी फाइनल फैसला आपके पक्ष में नहीं लिया गया है। मान सकते हैं कि बोर्ड परीक्षा बहुत ही महत्वपूर्ण परीक्षा है, इसके लिए बहुत सोच समझकर फैसला लिया जाएगा। कोरोना संक्रमण की वजह से कोई भी रिस्क बोर्ड नहीं ले सकता है, लेकिन इतना ज़्यादा सस्पेंस, इतना ज़्यादा कंफ्यूजन आपके माइंड में क्रिएट किया जा रहा है कि आप अपनी स्टडी पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं। तो जान लेते हैं क्या कुछ लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपके लिए निकल कर आई है, तो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। ये न्यूज़ आपके लिए है। देख सकते हैं कि ये एमपी बोर्ड की न्यूज़ है। मूल्यांकन को लेकर अब तक कोई निर्णय नहीं ली जाने से दसवीं के स्टूडेंट्स, उनके पेरेंट्स चिंतित हैं। स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा एमपी बोर्ड की दसवीं मूल्यांकन को लेकर कोई निर्णय नहीं होने से स्टूडेंट चिंतित हैं। उनका कहना है कि विभाग ने दसवीं बारहवीं की परीक्षाएं जून में कराने के आदेश जारी किए हैं। दसवीं को लेकर अलग से कोई जानकारी नहीं दी है, केवल अखबारों की जानकारी मिल रही है। जी हाँ, आपके पास जो इन्फॉर्मेशन आ रही है और मैं आप तक जो इन्फॉर्मेशन पहुंचा रहा हूं वो सिर्फ हमें अखबारों के माध्यम से ही जानकारी मिल रही है जो मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। एमपी बोर्ड द्वारा सीबीएसई की तरह शीघ्र ही दसवीं को लेकर दिशा निर्देश जारी किए जाने चाहिए ताकि स्टूडेंट टेंशन फ्री हों। हालांकि स्कूल शिक्षा राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार ने पंद्रह मई के बाद स्थिति स्पष्ट करने की बात कही। जी हां, अब कहा जा रहा है कि पंद्रह मई के बाद स्थिति स्पष्ट की जाएगी। पहले बताया जा रहा था कि पाँच मई के बाद क्लियर हो जाएगा और ये स्पष्ट हो जाएगा कि आपकी जो परीक्षा होनी है वो कब होनी है और किस पद्धति पर होनी है। तो स्कूल शिक्षा राज्य मंत्री ने स्पष्ट किया कि बारहवीं के स्टूडेंट्स परीक्षा पास कर कॉलेजों के साथ अन्य राज्यों व विदेशों में पढ़ने जाते हैं। स्टूडेंट को उनकी ग्रेडिंग के हिसाब से ही कॉलेजों में एडमिशन मिलता है। यदि इनकी परीक्षा नहीं होगी और जनरल प्रमोशन मिलता है तो पढ़ने वाले और कम पढ़ने वाले सभी बराबर हो जाएंगे, इसलिए बारहवीं की परीक्षाएं अवश्य कराई जाएंगी। तो ये चीज़ स्पष्ट पहले भी हो चुकी है, मैं भी पहले भी आपको कह चुका हूं कि आपकी परीक्षा तो होनी है, लेकिन अभी तक कंफ्यूजन क्रिएट किया जा रहा है। और आगे कहा जा रहा है कि बोर्ड ने दसवीं की परीक्षा को लेकर कोई स्पष्ट निर्देश नहीं दिए हैं, हमें तो ये भी नहीं मालूम कि परीक्षा होगी या नहीं। यदि परीक्षाएं नहीं होंगी तो रिजल्ट किस पैटर्न पर मूल्यांकन पर तैयार किया जाएगा। सस्पेंस बढ़ने से परीक्षाओं को लेकर टेंशन हो रहा है। ये स्टूडेंट्स का कहना है कि स्टूडेंट्स अभी भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं, क्योंकि अखबारों के माध्यम से हमें जो जानकारी मिल रही है उससे ये स्पष्ट नहीं हो पा रहा है कि बोर्ड ने अभी तक कोई निर्देश, कोई भी आदेश जारी नहीं किया है। जो आदेश जारी किया गया है उसमें यही कहा गया है कि बहुत जल्दी स्पष्ट कर दिया जाएगा कि आपकी जो परीक्षा होनी है वो किस पद्धति पे होनी है और कब होनी है। तो ये हम मान के चल सकते हैं कि टेंथ क्लास को जनरल प्रमोशन मिल सकता है, लेकिन इसका भी अभी कोई फाइनल आदेश नहीं आया है। बारहवीं के बारे में कहा जा रहा है कि आपकी परीक्षा हर हाल में ली जाएगी, लेकिन इसके ऊपर भी अभी बोर्ड ने कोई भी फाइनल फैसला नहीं सुनाया है। तो ओवरऑल स्टूडेंट्स, आप लोगों को बहुत ज़्यादा कंफ्यूज किया जाता है, आप लोगों को बहुत ज़्यादा गुमराह किया जा रहा है बोर्ड के द्वारा। तो अब देखते हैं, अब कहा जा रहा है कि पंद्रह मई के बाद स्थिति स्पष्ट कर दी जाएगी।
अभी पाँच तारीख का कहा जा रहा था और आपकी परीक्षा के अगर हम मान के चलें कि आपकी जो परीक्षा जून में होने वाली है, अगर जून में ही आपकी परीक्षा होगी तो उसके लिए एक महीना लगभग बचा हुआ है। अब ये कह रहे हैं कि पंद्रह मई के बाद स्पष्ट होगा, तो पंद्रह मई के बाद जब स्पष्ट होगा तो फिर अगर जून में ही परीक्षा ली जाती है तो आपके पास मुश्किल से दस पंद्रह दिन ही स्टडी करने के लिए मिलेंगे, क्योंकि जब तक आप भी अभी कंफ्यूज रहेंगे और स्टडी नहीं कर पाएंगे। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन निकल कर सामने आई थी जो मैंने आपको बता दी है। तो ये लेटेस्ट अपडेट आपके लिए है। तो आपका क्या कहना है इसकी तरफ से, आप क्या कहना चाहते हैं, तो अब ये कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके अपनी राय बता सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। यदि नहीं भी पसंद आई होगी तो आप कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके बता सकते हैं कि आप बोर्ड से क्या मांग करना चाहते हैं, क्या डिमांड करना चाहते हैं, ये आप स्पष्ट कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में जाकर। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने सारे फ्रेंड्स को ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले टाइम पर मिलते रहे। Thanks for watching.